Hey guys, welcome back to the brand new video on the channel So guys, Instagram पे common problem बहुत ही चल रही है कि हर किसी को Instagram पे action block आ रहा है देखो, Instagram action block आने के बाद आप लोगों को problem सी हो जाती कि आप किसी को ना तो follow कर पाते हैं, ना like कर पाते हैं, ना comment कर पाते हैं तो Instagram action block पे मैंने already दो videos बनाई हैं जिनमें आप लोगों ने बहुत ही अच्छा support दिखाया है बट कुछ लोगों को ये कहना कि भाई, हम लोगों ने वो चीज़े try कर ली हैं बट हमारा action block फिर भी सही नहीं हो रहा है तो मेरी आप लोगों से request है कि guys आप लोगों कि अगर वो दोनो videos देखने के बाद भी action block problem solve नहीं हो रहा है तो इस video को पूरा देखना है और कभी-कभी देखो मैं आपको कुछ starting में चीज़े बता देता हूँ जैसे जो मैं आप लोगों को इसमें tricks बताने वाला हूँ तो अगर आप लोग उन दो videos को नहीं देखी और इसको देख रहे हो और इस वज़े से solve नहीं हो रहा है तो आप लोग उन दो videos को भी देखना जिसका मैं link video के description में दे दूँगा तो कभी कभी क्या होता है कि अलग-अलग problems action blog एक type का नहीं होता है multiple types का होता है Instagram पे action blog तो Instagram का action blog बहुत ही common problem चल रहा है तो इसका solution मैं आज की इस video में आप लोगों को बताने वाला हूँ तो अगर आप इस channel पे पहली बार आए हैं तो भाई subscribe कर लो because आप लोगों को ऐसी amazing और interesting videos यहाँ पर regular देखने को मिलेंगी तो देखो action blog मैं आप लोगों को आज की इस video में नहीं बताऊँगा क्यों आ आता है किस वज़े से आता है इसके लिए मैंने proper दो videos बनाई हुई है जिनमें मैंने सारी चीजे cover करियो है वो नहीं देखी link description में है जाके याज से जरूर देखना अगर Instagram को अगर future मैं avoid करना चाहते हो कि action blog ना भी आए तो उस पे भी video वो दोनों वीडियो में आप लोगों को सारी चीजे cover करियो है अब मैं आपको बताता हूँ देखो उनमें मैंने most of चीजे cover कर ली थी बट मैंने कुछ चीजे जो cover नहीं करी है इस video में आपको बता रहा हूँ तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है कि video को like कर देना है वो मुझे बता है आप लोग कर देंगे अब मैं आपको main topic पर आता हूँ कि मैं जैसे कि आपको बताता हूँ कि अभी जैसे कि आप यहीं कहीं यहीं कहीं यहीं कहीं आप लोग मेरे screen ओकी आई तो आप लोगों को first of all क्या करना है कि instagram के home page में आ जाना है आपके account के और आप लोगों को सबसे पहले उपर वाले right side में click करना है and settings वाले option में चले जाना है settings वाले option में जाने के बाद आप लोगों को यह करना है कि आप लोगों को जाना है account में ठीक है account में जाने के बाद जैसे यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो आपको linked accounts दिख रहे हैं वाला मैं आप लोग उको बता देता हूं linked accounts तो यहां पर आप लोग देखेंगे तो मेरा linked accounts कहां कहां है सिर्फ facebook पर linked है तो यह जो save websites हैं जो कि instagram मतलब जैसे facebook का instagram है अब तो तो ऐसी websites पर आप लोग login करेंगे कोई दिक्कत नहीं है instagram के जरीए बट अगर आप लोग third party application जो की अलग-अलग applications होती है जिनमें आप दो-दो साल पूराने login आपको पता भी नहीं होता तो यहां पर वो चीज़े आप लोगों को show करेंगी टिक mark होगा right वाला तो आप लोग यहां पर click कर सकते हैं और यहां से आप लोग अपना login वगेरा जो है उसको हटा सकते हैं तो देखो यहां से टिक मारके तो आपको directly option आ जाएगा यहां से हटाने का तो वहां यह सारी website आप लोगों को यहां पर सारी website show करेंगी तो अगर ऐसी कोई सी website से जो की इन में से नहीं है तो आप लोग उनको यास से हटा दे उसके बाद मैं आपको उताता हूँ क्या करना है यहां से अटाने के बाद आप लोगों को जाना है और अगर नहीं भी है तो भी आप ये process continue कर सकते हैं यहां पर login है ठीक है कोई login नहीं है तो भी कोई बात नहीं है अब आप लोगों को again home पे चले जाना है मैं आपको इसलिए step by step सारी process बता रहा हूँ ताकि अच्छे से समझा है अब आप लोगो again three dots पे click करना है उपर वाले के lines में three dots कुछ भी वह लो settings में जाना है settings में जाने के बाद आप लोगों को security में जाना है तो यहां से आप लोग Facebook के जरीए भी reset कर सकते है मुझे option आ रहा है वरना यहां Facebook से login नहीं होता तो ऐसा कुछ option नहीं आता ठीक है तो यहां इसके जरीए आप लोग password reset कर सकते है उसके बाद आप लोगों को क्या करना है अब आप लोगों को जाना है settings में settings में जाने के बाद आप लोगों को search करना है अपनी application में जैसे कि यहां पर मेरे installed app है installed app में आप लोगों को जाना है and search कर लेना है instagram आप लोग directly भी जा सकते हैं आपके इसमें option आ जाएगा यहां पे जाने के बाद आपको clear data और clear all data पे click कर देना अब भी आप लोगों को बोल रहों को क्यों मैं आपको बताता हूं clear data click कर देना है and अब आप लोगों को जाना है play store में ठीक है तो कारा भाई play store तो यह रामारा play store play store में जाने के बाद guys आप लोगों को search करना है instagram application Instagram को यह application यहाँ पर आप लोगों को कर देनी है uninstall uninstall करने के बाद आप लोगों को क्या करना है कि again install करना है जो मैं आप लोगों को process बता रहा हूँ अच्छे से समझे password change करना है clear data करना है uninstall करना है उसके बाद वापिस से Instagram को install करना है इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को अगेन ओपन करना है अब आप लोगों की डीटेल्स लॉग इन कर देनी है लॉग इन कर दोगे तो यहां पर यह होगा कि 50-50 चांसे हैं कि आपका action block हट सकता है अगर नहीं हट रहा तो मैं आपको बताता हूं क्या करना है आप लोगो को Instagram action block का solution मिल जाएगा तो होप आप लोगों वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर देना चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि फ्यूचर में ऐसे वीडियो मिस्स ना करें मैं मलता हूं आप से किसी amazing और interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए stay tuned with Manishwar you